हरे Krishna. हमारी वीडियो का उद्देश्य ये होता है कि आपको pigmentation से किस तरह से मुक्ति दिलाएं और जल्दी से जल्दी तेज़ी के साथ में बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के और 100% नेचुरल और इस तरह से आपको मुक्ति दिलाएं कि वो कभी लौट के ना आए। इसलिए आप हमारी वीडियोस देखते हैं क्योंकि हम आपके लिए ऐसी जानकारी लेके आते हैं जो कि आपको कहीं पर भी नहीं मिलती है, वो चाहे किसी भी क्रीम के बारे में हो या फिर आपकी स्किन जली हुई हो तो उसके बारे में हो। तो आज की वीडियो है हमारी समरी कि जो भी pigmentation के पेशेंट हैं उनको क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए खाने में भी लगाने में भी। तो ये समरी है। बहुत से लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि हम क्या करें। एक ही वीडियो में हम सारी चीज़ें आपको बता देते हैं। वैसे एक वीडियो में सारी चीज़ें बताना पॉसिबल नहीं है, तो हम यहाँ बताते हैं। रात से शुरुआत करते हैं। रात को सोते समय आपको देसी घी लगाना है, गाय का शुद्ध देसी घी। मुझसे बहुत लोग पूछते हैं भैंस का लगा सकते हैं क्या? भैंस का नहीं लगा सकते हैं। यहाँ तक कि आप जर्सी गाय का भी नहीं लगा सकते हैं। मेरे पास में कई पेशेंट ऐसे हैं जो कि जर्सी गाय का घी लगा रहे हैं और उनको कुछ भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, यानी कि उनकी सेंसिटिव स्किन भी ठीक नहीं हो पा रही है। और जब वो शुद्ध, जब वो देसी गाय का देसी घी लगाते हैं तो उनकी स्किन ठीक हो जाती है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है गाय का देसी घी लगाने का, शुद्ध देसी गाय का शुद्ध देसी घी लगाने का बहुत प्रभाव पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि देखिए घी घी सब एक जैसे, लेकिन अब उस घी में कुछ तो बात होगी। हमारे पूर्वजों ने वैसे ही उसको माता नहीं कह दिया, गौ माता को, है ना। भैंस को भी तो हम कह सकते थे, लेकिन हमने भैंस को नहीं कहा। तो गाय के अंदर कुछ तो ऐसी बात होगी जिसकी वजह से उसका घी इतना इफेक्टिव होता है कि आपकी स्किन को भी ठीक कर देता है। दूसरी बात, दूसरी बात जैसे आपने वो रात को लगा लिया, सुबह सुबह उठ के केवल सादे पानी से अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए और कोकोनट को चबा के प्लस लार आपको चेहरे पर लगानी है, ठीक है। उसको एक घंटे या दो घंटे आप लगे रहने दीजिए जितने आप काम कर रहे हैं। उसके बाद में आप नहा धो के फ्रेश हो जाइए, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी कर लीजिए सांस वाली जो मैंने आपको बताई थी, बहुत इफेक्टिव एक्सरसाइज है। अब उसके बाद में अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है, रूखी सूखी रहती है, खिंची खिंची रहती है, तो extra virgin coconut oil plus glycerine दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। आधा घंटा या एक घंटा उसके आप, उससे आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी। और उसके बाद में अपने चेहरे को खुला छोड़ देना है ताकि आपको ओपन पोर्स की शिकायत ना हो। अगर अपने चेहरे पर आप 24 घंटे कुछ ना कुछ लगा के रखेंगे तो 100% आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम होने वाली है, या फिर आपकी स्किन और ज़्यादा अनहेल्दी हो जाएगी क्योंकि आपकी स्किन सांस नहीं ले पाएगी। ये हो गया लगाने के ऊपर। ऑयली स्किन वाले दिन में कुछ ना लगाएं। सनस्क्रीन के बारे में मैंने कई बार आपको बताया है कि सनस्क्रीन का इफेक्ट केवल दो घंटे होता है। अगर आप सनस्क्रीन लगा रहे हैं तो सनस्क्रीन आपको हर दो घंटे में अप्लाई करना पड़ेगा अपने चेहरे पर, सूरज से प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन करने के लिए। और दूसरे लॉजिक मैं यहाँ पर यह भी देता हूँ कि जब आप दिन में लगाते हैं तो आपके शरीर से अंदर से भी हीट जनरेट होती है, बाहर से भी आपको हीट पड़ रही होती है, जिसकी वजह से कोई भी केमिकल या घी या तेल वो गर्म हो जाएगा। गर्म होने से आपकी स्किन को झुलसा देगा। तो मैंने यहाँ पर कई पेशेंट ऐसे देखे हैं जिन्होंने कहा कि सनस्क्रीन लगाने के बाद में उनकी स्किन और काली पड़ गई, सेंसिटिव हो गई। बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या एलोवेरा लगा सकते हैं। मैंने कई अपने पेशेंट के मुँह से ये सुना है कि एलोवेरा लगाने के बाद में उनकी स्किन सेंसिटिव हो गई। आपको तो मुझे नहीं पता कि आपको एलोवेरा किस तरह से इफेक्ट करता है, लेकिन मैंने एलोवेरा के बारे में कभी भी यहाँ पर वर्णन नहीं किया किसी भी चीज़ के बारे में, क्योंकि मैं पूरी तरह से श्योर नहीं हूँ कि एलोवेरा आपकी स्किन के साथ में किस तरह से एक्ट करेगा। एल्कलाइन होता है, बट उसके अंदर पता नहीं ऐसी क्या चीज़ होती है कि जो कि आपकी स्किन में सम टाइम बर्निंग पैदा कर देती है, तो इसलिए मैं नहीं बताता हूँ उसको। हाँ, ऐसा हो सकता है कि एलोवेरा अगर 100 लोग लगाएं तो 50 को आराम दिखाई दे, 50 को नुकसान हो जाए, लेकिन उन 50 का भी नुकसान क्यों करना। तो मैं तो यहाँ पर ऐसी चीज़ बताऊँगा कि 100 लोग लगाएं तो 90 को लाभ मिले, तो 100 लोगों में से 90 को लाभ देसी घी से मिल सकता है, या जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इन चीज़ों से मिल सकता है आपको। मुझे लगता है कि चीज़ें क्लियर हो गई हैं 4 मिनट के अंदर ही। अब हम बताते हैं खाने पीने की बात। तो खाने पीने में मैंने बताया कि अगर आपको तेज़ी से वेट घटा है तो आपको pigmentation हो जाएगा तेज़ी से वेट घटने के बाद में। दूसरी बात, आपको वेट गेन करना है, ठीक। वेट गेन करने के लिए आपने क्या करना है कि एक दिन छोड़ के एक दिन पनीर खाना है। जैसे कि कल आपने फॉर एग्जांपल पनीर खाना है, तो पनीर को बनाने का तरीका भी मैंने आपको बताया था। पनीर की भुजिया बनाइए, उस भुजिया के अंदर आप छिलका उतार के बादाम डालिए, उसके अंदर किशमिश डालिए, उसके अंदर काजू डालिए, ठीक है। और इस तरीके से पनीर आप खा सकते हैं सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम। अगले दिन नॉर्मल दाल सब्जी रोटी जो भी अपने खाना है वो खाएं। खाने के पहले आप सलाद सलाद ज़रूर खाएं पूरे के पूरे दिन। तो यहाँ पर हो गई है खाने पीने की बात आपकी। मैं थोड़ा जल्दी बोलने की कोशिश कर रहा हूँ तो इसलिए शायद बीच बीच में अटक जाता हूँ। तो यहाँ पर हो गई आपकी सारे के सारे खाने पीने की बात। तो यहाँ पर भी आप क्लियर हो गए हैं। अब बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि दूध पी सकते हैं क्या। देखिए, गर्मियों में दूध पीना मुझे तो नहीं लगता कि हेल्दी है। बाकी आप लोगों की स्किन, आप लोगों का शरीर, क्योंकि हर किसी के अंदर कैपेसिटी नहीं होती इतनी सारी चीज़ों को डाइजेस्ट करने के एक साथ। तो मैंने बताया था कि आप सुबह शाम नींबू पानी पी सकते हैं, है ना, विटामिन सी की मात्रा उसमें अधिक होती है। फिर मैं आपको बताया था कि आप कैप्सूल्स ले सकते हैं विटामिन सी के, विटामिन ई के। विटामिन सी का कैप्सूल आप सुबह शाम ले सकते हैं, विटामिन ई 400 या 600 एम जी आप सुबह शाम ले सकते हैं, ठीक है। और इसको कितने समय लेना है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अभी गर्मी का मौसम है तो इसको केवल 15 दिन लें, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि जैसे 15 दिन आपने विटामिन सी लिया, फिर उसको रोकने के बाद में विटामिन ई आपने लिया 15 दिन, अगले 15 दिन, तो इस तरह से 15-15 दिन का आप रोटेशन घुमाते रहिए। विटामिन सी के लेने से आपका कोलेजन लेवल बूस्ट होता है। कोलेजन क्या करता है, ये जो आपकी स्किन दिख रही है ना, खींचे खींचे स्किन, एकदम ऊपर की तरफ तो उतना नहीं हुई स्किन, देखिए इस तरीके से, मतलब मेरी स्किन में कोई गुंजाइश नहीं है कि मैं इसको ऊपर को खींच सकूं, मतलब कोई लटकी हुई नहीं है, यानी कि यहाँ पर प्रॉपरली कोलेजन की मात्रा अवेलेबल है, है ना।
और वही हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करती है। तो कोलेजन कैसे लेवल घटता है? आपके स्ट्रेस से, स्टेरॉइड क्रीम लगाने से और वेट रिड्यूस करने से कोलेजन का लेवल घटता है। कोलेजन का लेवल घटने के साथ ही आपकी स्किन अनप्रोटेक्टेड हो जाती है, यानी कि अब प्रोटेक्शन नहीं बची आपकी स्किन के पास में। तो कोलेजन लेवल आपका कम हुआ, अब कोई भी चीज़ आपकी स्किन पर हमला कर सकती है और आपकी स्किन को नुकसान पहुंचा सकती है, जो कि पहुंचाती ही है, सकती क्या पहुंचाती है वो। सकता वर्ड यहाँ पर मैंने गलत यूज़ किया। तो कोलेजन लेवल कम होने से आपकी स्किन को बहुत अधिक नुकसान पहुंचता है। तो इसको बढ़ाने के लिए हम क्या करें, मैंने वही बताया, प्रोटीन लेना है। प्रोटीन मतलब कि पनीर से लेना है, नेचुरल सोर्स से लीजिए सब चीज़ें। तो पनीर लेना है आपको एक दिन छोड़ के एक दिन, और विटामिन सी लेना है ताकि आपको अच्छे से आपकी त्वचा के अंदर कोलेजन बन सके। कोलेजन बनते के साथ ही क्या होगा, रिंकल्स चले जाएंगे आपके, ओपन पोर्स कम हो जाएंगे आपके, आपकी त्वचा हेल्दी लगने लगेगी, धूप में जाने से इतना नहीं झुलसेगी, ठीक है। बहुत सारे लाभ हैं। आप अगर चालीस के हैं तो तीस के लगने लगेंगे। आज मेरे एक पेशेंट से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं उम्र तो मेरी चालीस पैंतालीस साल है, बट मैं लगती तीस की हूँ। तो ये कितनी अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि मेरी आ, मैं आपको ऑडियो ज़रूर सुनवाऊंगा, लेकिन उनकी ऑडियो क्लिप थोड़ी सी लंबी है, तो ऑडियो क्लिप मैं आपको ज़रूर सुनवाऊंगा उनकी। उन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें कही हैं, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो कि अब बिल्कुल नामात्र के उनके बराबर है, ठीक है। और वो पंजाब से बिलोंग करते हैं, तो मैं आपके लोगों के सामने वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा उनकी, आपको बहुत जानकारी मिलेगी उससे। तो कोलेजन का लेवल बूस्ट होने से आपकी त्वचा भी अच्छी हो जाती है। तो ये सभी चीज़ें हैं। तो अभी तक मैंने यहाँ पर आपको मेडिसिन का कोई जिक्र नहीं किया कि मेडिसिन इसमें क्या रोल निभाती है। यहाँ पर आपके हाथ में ही ये चीज़ें, जो चीज़ें आपके हाथ में है मैंने आपको वो बताई हैं, ठीक है। आ, आप अगर ये सोचते हैं कि pigmentation ठीक नहीं हो सकता है तो ये अवश्य ठीक होगा। इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लीजिए कि अवश्य ठीक होगा, और अपने दीवार पे लिख के लगा दीजिए कि मेरा pigmentation ठीक हो रहा है, मैं ठीक हो रही हूँ और मेरा pigmentation ठीक हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही आपको आराम मिलना शुरू हो जाए तो आप वो नोटिस बोर्ड हटा के दीवार पे लिख देना कि अब मैं ठीक हूँ। इससे भी बहुत फ़र्क आपको पड़ता है। पूरी दुनिया आपसे कहती है कि pigmentation ठीक नहीं होता, इवन कई डॉक्टर भी ऐसा कहते हैं pigmentation आज था, आज है, कल रहेगा और हमेशा रहेगा, ये कभी नहीं जाएगा। तो आपने उसी अफर उसी को दिमाग से निकालने के लिए क्या करना है कि लगाना है दीवार पे, मेरा pigmentation ठीक हो जाएगा। डॉक्टर प्रतीक की वीडियोस देखती हूँ, बाकी अन्य लोगों की वीडियोस भी देखती हूँ जो कि सही तरीके से आपको गाइड करते हैं, बिल्कुल नेचुरल तरीके से। नेचुरल तरीके से मतलब कि पूरा का पूरा नेचुरल तरीका आपके pigmentation को ठीक करने का, ना कि कोई क्रीम व्रीम लगाना कुछ भी, ठीक है। तो जो भी आपसे कहते हैं वो बहुत सारे रिव्यूज़ आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं, मैं भी आप लोगों के साथ में रिव्यू शेयर करता हूँ। तो ऐसी बात तो नहीं है कि pigmentation ठीक नहीं होती, होती है। और कुछ लोग कमेंट करते हैं कि pigmentation का कोई इलाज नहीं है। इलाज है। मान लीजिए अगर किसी को बच्चे नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि वो सारी चीज़ें गलत कर रहे हैं, या फिर ऐसे बच्चे होते नहीं हैं, वो कुछ गलत तरीके से कुछ कर रहे हैं। प्रॉब्लम तो है ना कहीं पर कि उनको बाकी लोगों के हो गए, उनके नहीं हो रहे हैं। इसी तरह से बाकी लोगों की pigmentation ठीक हो गई, आप लोगों की ठीक नहीं हो रही है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि pigmentation ठीक होगी ही नहीं।
है ना। अगर किसी को बच्चे नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब ये थोड़ा ना कि बच्चे पैदा ही नहीं होते। बच्चे तो पैदा होते हैं, वरना आप और हम नहीं होते। ऐसा थोड़ी ना कि हमें भगवान जी ने पकड़ा दिया हमारे हाथ में, लो जी आपका बच्चा ये रहा। पैदा होते हैं, है ना। बाकी लोगों की पिगमेंटेशन ठीक हो रही है, आपकी ठीक नहीं हो रही है, इसका मतलब ये है कि प्रॉब्लम तो कहीं ना कहीं है, उसको हमें ढूंढना है, उसको हमें दूर करना है। तो कई लोगों की प्रॉब्लम को ढूंढना बहुत टफ होता है और कई लोग बहुत ईजीली ठीक हो जाते हैं। तो आपने निराश नहीं होना है। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है, क्योंकि गर्मी के मौसम में पिगमेंटेशन बहुत तेज़ी के साथ में ठीक होता है। हमने ये चीज़ हमेशा देखी है और मैं पिछले दो तीन साल से यही बात कह रहा हूँ कि पिगमेंटेशन गर्मियों के मौसम में बहुत तेज़ी से जाता है। अभी गर्मी काफ़ी लंबी बची है, आप अपना ट्रीटमेंट शुरू कर सकते हैं, ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉल करके अपना अपॉइंटमेंट लगवा सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपको बहुत जल्दी से ट्रस्ट नहीं होता, बिल्कुल सही बात है, बहुत जल्दी से ट्रस्ट नहीं करना चाहिए किसी के ऊपर भी, तो आप क्लिनिक पर आके देख सकते हैं, या फिर जो भी हमने आपको बताया है वो आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। सारी सारी चीज़, सारी की सारी चीज़ें आपको फ़र्क लगना शुरू हो जाए, ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉल करके अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। वैसे मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप क्लिनिक पर आएँ, ठीक है, लेकिन गर्मी बहुत अधिक पड़ रही है तो क्लिनिक पर आना समटाइम पॉसिबल नहीं होता। हमारे पास में मोर देन मतलब मैं अभी मैं आपको क्या बोलूँ, मैं आपको क्या आंकड़ा दूँ, मैं पिछले 2019 से ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, 2019 से 2023 हो गया। हम इसमें लगभग लगभग दस हज़ार पेशेंट का ट्रीटमेंट कर चुके हैं। तो दस हज़ार में से अगर उन लोगों ने छः महीने भी दवाई खाई होगी तो ये लगा लीजिए छः किट उनके पास में गई होंगी। वैसे ऐसा तो नहीं कि छः महीने, तो लगभग साठ हज़ार ज़्यादा, साठ हज़ार दवाइयाँ भेजी हैं हमने, साठ हज़ार दवाइयाँ। अभी आप साठ हज़ार को अगर आप आंकड़ा छोड़ भी दीजिए, क्योंकि छः महीने से ज़्यादा ही खाते हैं लोग, एक लाख से ज़्यादा हमने दवाइयों को यहाँ से भेजा है, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी कन्फ्यूज़न में ना रहें। और आपको थोड़ी बहुत कन्फ्यूज़न भी है तो ऊपर दिया हुआ नंबर है ना, कई लोग मेरे से पूछते हैं कॉन्टैक्ट कैसे करें, कॉन्टैक्ट नहीं हो पा रहा, ऊपर दिया हुआ नंबर है, इस पर आप कॉल करें। अगर आपकी बात नहीं हो पा रही है इस दिए हुए नंबर पे, क्योंकि कॉलिंग का टाइम है सुबह नौ बजे से शाम को पाँच बजे तक, ओके, या छः बजे तक। पाँच बजे के बाद में कोशिश करें कि आप कॉल ना करें। देखिए अभी भी एक कॉल आ रही है, अभी रात के बज रहे हैं ग्यारह और अभी भी एक कॉल आ रही है, तो कोशिश करें कि आप कॉल, वैसे जो ये कॉल आ रही है ना रात के ग्यारह बजे, इस पर हमारे पास से कॉल बैक चली जाएगी सुबह सुबह, है ना। जैसे इन्होंने हमारी वीडियो देखी होगी तो इनको जोश आया होगा कि चलिए हम डॉक्टर साहब से बात करते हैं, बट टाइमिंग नहीं देखा उन्होंने कि नीचे टाइमिंग भी है उस पर। तो जो ये कॉल हमारे पास में आ रही है, ठीक है, तो इस नंबर पे कॉल वापस इनको कर दी जाएगी।
ठीक है। तो जैसे आप कॉल करते हैं, आपकी मिस कॉल बन जाती है तो आपके पास में कॉल कर दी जाती है, वापस कॉल कर दी जाती है। अगर 12 घंटे के अंदर आपको कॉल वापस नहीं आती है तो ये नंबर व्हाट्सएप का सेव कर लीजिए, दोनों नंबर व्हाट्सएप पर हैं, दोनों नंबर पर आप मैसेज छोड़ सकते हैं कि हमें कॉल बैक कर लीजिए आप। तो ये बहुत ईजी है इसको करना। और देखिए दूसरी बात है कि पेशेंस तो आपको बहुत अधिक रखना पड़ेगा अपनी pigmentation को ठीक करने के लिए, हमारे से बात करने के लिए। हमारे पीछे ये होता कि मैं कई बार कई पेशेंट से बात नहीं कर पाया था क्योंकि मेरी तबीयत बहुत बुरी तरीके से बिगड़ गई थी 3 से 6 महीने के लिए, मेरी अनहेल्दी दिनचर्या के लिए। तो उनसे मैं हाथ जोड़ के माफ़ी चाहूँगा कि उनको ठीक भी हो रहा था बट वो बात नहीं कर पाए, वो पेशेंट नाराज़ हो गए, अब वो ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं। तो आप अपने ट्रीटमेंट को दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं। अभी मैं कोशिश करता हूँ कि हर 2 या 3 महीने में मैं पेशेंट से बात कर सक-, का, बात करता हूँ और जो मैं आपके साथ में ऑडियो शेयर करता हूँ वो इसी चीज़ के लिए है कि मैं आप लोगों से बात करता हूँ और उन्हीं के वो रिव्यूज़ आपके सामने लेके आता हूँ। तो अगर आप मेरे से नाराज़ हुए हैं तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा और एक गलती तो सब माफ़ कर देते हैं, तो आप भी माफ़ कर दीजिए, ठीक है। और अगर आप ट्रीटमेंट शुरू करना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए नंबर पर आप कॉल करें, हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे। और जैसे कई लोग हमसे ठीक हो चुके हैं तो अगला नंबर आपका है ठीक होने का। और मैं कोशिश करूंगा कि अगली ऑडियो आपकी हो जो कि मैं बाकी लोगों के साथ में शेयर करूं। मैं प्रार्थना करूंगा कि आप सभी लोग स्वस्थ रहें, आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे, परमात्मा सभी का भला करे।